Welcome to Shreeji food. मैं हूं मनीषा ठक्कर। आज हम बनाएंगे सर्दियों के लिए खास टमाटर का रसम। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। टमाटर का रसम बनाने के लिए यहाँ पर दो मीडियम साइज के टमाटर लिए हैं, जिसे धो के पहले साफ कर लेना है और अब हम इसे कद्दूकस करेंगे। अभी जो हम मेजरमेंट लेते हैं उससे एक बड़ा बाउल रसम बनकर तैयार होता है। टमाटर को कद्दूकस कर ले, उसके बाद हमें इसके लिए एक मसाला तैयार करना है, जिसके लिए हम छः से सात काली मिर्च और थोड़ा सा जीरा लेंगे और उसे दरदरा कूट के तैयार करेंगे। इसका फाइन पाउडर नहीं बनाना है। तो इस तरह से मैंने इसे कूट के तैयार कर लिया है। इसी के साथ हम इसमें सात से आठ मीठे नीम के पत्ते डालेंगे और थोड़ा हरा धनिया डालेंगे, जिसे भी हमें थोड़ा कूट के तैयार कर लेना है। अगर आप लहसुन खाते हैं तो इसमें दो कली लहसुन भी ऐड कर सकते हैं। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और उसमें एक ग्लास यानी कि 200 सौ एमएल पानी डालेंगे। फिर जो टमाटर हमने कद्दूकस करके रखे हैं वो डाल देंगे। इसी के साथ एक हरी मिर्च लेनी है, जिसे इस तरह से लंबा कट करेंगे। जो मसाला हमने कूट के रखा है वो डाल देंगे। इसी के साथ स्वाद अनुसार नमक, थोड़ी सी हल्दी और एक चम्मच हम इसमें इमली का पल्प डालेंगे। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले और इसके ऊपर ढक्कन लगाकर इसे मीडियम आंच पर तीन से चार मिनट के लिए बॉईल होने दे। तीन से चार मिनट के बाद हम इसे चला लेंगे। तो ये टमाटर का रसम अच्छी तरह से बॉईल हो गया है। जो मिर्ची हमने इसमें डाली है वो इस तरह से एकदम सॉफ्ट हो जाएगी। अब हम गैस बंद करके इसे साइड में रख देंगे और इसके लिए एक तड़का तैयार करेंगे। तो थोड़ा सा तेल गरम करने के लिए रखें, फिर इसमें आधा चम्मच राई डालें। राई चटक जाए उसके बाद इसमें थोड़ी उड़द दाल डालें। इसी के साथ एक सूखी लाल मिर्च और थोड़ी सी हींग डालकर इसका तड़का तैयार करेंगे। गैस बंद करके ये तड़का हम रसम में ऐड करेंगे। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले। तो ये हमारा गर्मा गर्म टमाटर का रसम बनकर तैयार है। इसे हम एक सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। ये टमाटर का रसम सर्दी और खांसी के लिए भी बहुत ही हेल्पफुल रहता है, तो आप इन सर्दियों के दिनों में इसे बनाकर जरूर ट्राई करें। उम्मीद है आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी।